Welcome once again. I hope you are doing well. In this lesson, we will summarize the most important novel Pride and Prejudice by Jane Austen. First of all, we will discuss short introduction of this novel. Jane Austen जो हैं एटीन सेंचुरी के लास्ट में ऐसी नॉवलिस्ट के तौर पर वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करवाई गई, जो कि उस टाइम पर एक ऐसी नॉवलिस्ट थी जब फ़ीमेल के बारे में कहा जाता था कि उनको किसी भी किस्म के जो है इस तरह के राइट्स उनको नहीं दिए जाएंगे, ना तो वो इतनी ज़्यादा पॉपुलर थी, ना ही उनको किसी भी किस्म की राइटिंग लिखने की जो थी वो परमिशन थी। लेकिन जेन ऑस्टन जो थी उस टाइम पर भी अपने नावल लिख रही थी। इनके ऑलमोस्ट सिक्स नावल हैं जिसमें most important Pride and Prejudice, Emma, Sense and Sensibility etcetera. अब इनके नावल को हम जो है ड्राइंग रूम नावल के साथ रिलेट करते हैं। Then इनको इनके नावल जो होते हैं लिमिटेड, इनको लिमिटेड रेंज कहा जाता है, क्योंकि अब ड्राइंग रूम नावल क्या होते हैं, क्योंकि इस नावल के अंदर भी हम यही सब देखेंगे कि क्योंकि जेन ऑस्टन को जो था एक्सप्लोजर वर्ल्ड पर इतना नहीं था, ना तो वो इतने ज़्यादा ट्रैवल करती थी, ना ही उनको वर्ल्ड के बारे में इतना एक्सपीरियंस था। इसके साथ साथ इनके नावल में हमें लिमिटेड रेंज दिखाई जाती है। अब लिमिटेड रेंज ये होती है कि ये सिर्फ जस्ट टू टू थ्री जो है वो सिटीज़ हमें उनके बारे में बताती है, ना तो इतनी ज़्यादा डिटेल हमें वर्ल्ड के बारे में बताई जाती है, ना डिफरेंट प्लेसेस पर हमें ट्रैवल ट्रैवलिंग कराई जाती है। इस नाव इनके नावल में इनके नावल में जस्ट हम जो है डोमेस्टिक इश्यूज़ वगैरह को डिस्कस करते हैं, लाइक लव, मैरिज, रोमांस और जो डिफरेंट घरेलू मसाइल होते हैं उनके बारे में। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट जो इनके नावल के थीम होते हैं वो मैरिज से रिलेटेड होते हैं। अब मैरिज से रिलेटेड क्यों होते हैं? क्योंकि उस टाइम पर जो फ़ीमेल थी उनके उनका ये कंसर्न था कि अगर उनको कोई ऐसी आ, उनकी लाइफ इस तरह बेटर हो सकती है कि जब उनको कोई रिच हस्बैंड मिल जाए। तो इसीलिए इनके नावल्स के अंदर हम यही सब कुछ देखेंगे। इनके इस नावल के थीम्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आप पहले इस नावल की समरी डिस्कस समरी देखने के बाद उस नावल के थीम्स देखिएगा। अब इस नावल के अंदर इन शॉर्ट अगर हम देखें तो ये नावल 1813 में पब्लिश करवाया गया था। तो जिस टाइम पर ये लिख रही थी इनका टाइम पीरियड अगस्टन एज का था, यानी कि रेस्टोरेशन एज के बाद। अब रेस्टोरेशन एज से जो है वो फीमेल की जो राइटिंग है प्रोज में वो स्टार्ट हो चुकी थी एफ्रा वन के थ्रू। Then उसके बाद मैरी शेले एंड नॉवलिस्ट के अंदर जो है अर्ली नॉवलिस्ट फीमेल में इनका नेम लिया जाता है, जब जोसेफ एंड्रयू जो है वो भी लिखा जा रहा था। अब इस नावल के अंदर हमें मेन थ्री फैमिलीज़ देखने को मिलेंगी। First of all Bennet family, Bingley family and Darcy की फैमिली। अब in short short characters discuss कर लेते हैं। अब बेनेट फैमिली जो है इसके अंदर मिस्टर एंड मिसेस बेनेट हैं, इनकी फाइव डॉटर्स हैं जिसमें Jane Bennet, Elizabeth Bennet, then मैरी बेनेट और इनकी दो और छोटी बेटियां हैं। अब पांच उनकी बेटियां हैं और इनका कोई भाई नहीं है मिस्टर एंड मिसेस बेनेट। अब जो मिसेस बेनेट हैं वो एक ऐसी मतलब हाउस लेडी हैं जिनका ओवरऑल लाइफ में एक ही एम है कि उनकी जो डॉटर्स हैं वो उनकी किन उनकी किसी न किसी तरीके अच्छे घर में शादी हो जाए। Then mister Bennet जो है उनका जो है अपनी वाइफ के साथ कोई भी ऐसा मतलब मेंटली उनका कनेक्शन नहीं लगता, क्योंकि उनकी शादी जो है एक लव बेस पर हुई थी, लेकिन बाद में जो है उनको जो उनकी फुलिशनेस है उनकी वाइफ की, उसकी वजह से इनके दरमियान क्लैशेस हैं। तो अब जस्ट उनकी मैरिज चल रही है, तो लेकिन उनके दरमियान जो है वो अब लव नहीं है। लेकिन उसके साथ एक और फैमिली बिंगले फैमिली जिसके अंदर मिस्टर बिंगले हैं, then उनकी दो सिस्टर हैं जो एक मैरिड हैं और एक अनमैरिड है। Then एक और फैमिली इसके अंदर दिखाई गई है जिसमें डार्सी हैं जो कि इस नावल के प्रोटैगनिस्ट हैं और then उनकी एक सिस्टर है। अब इस नावल में जो मेन करेक्टर है यानी कि स्टोरी किसके रिवॉल्व हमें दिखाई देगी वो एलिजाबेथ बेनेट यानी कि जो उनकी सेकंड नंबर पर उनकी जो डॉटर है वो और डार्सी, इन दोनों के दरमियान हमें जो है वो एक क्लैश दिखाई देगा प्राइड से लेकर प्रेजुडिस तक। अब इस नावल को डिस्कस टाइटल डिस्कस करते हैं। प्राइड का मतलब होता है कि जब इस नावल के अंदर प्राइड को डार्सी रेफ़र करेगा यानी कि वो इसको नावल को सिंबलाइज करा कि उसके अंदर उसकी जो दौलत है यानी कि उसकी जो अपर क्लास है वो हमें जो दिखाई देगी कि वो किस तरह ओवरऑल नावल में प्राइड में रहता है। Then prejudice हम इस नावल के अंदर एलिजाबेथ बेनेट को लेते हैं कि वो डार्सी को सिर्फ इस इस बुनियाद पर जज करती है कि वो लोगों को जो है वो पैसों के साथ यानी कि अपनी और दूसरों की क्लास के, के जो क्लैश होता है उसके अकॉर्डिंग लोगों को जज करता है। तो यही क्लैश ओवरऑल इनके दरमियान रहता है और इसलिए जो इनकी एक लव स्टोरी है उनकी उसके अंदर जो हमें अप्स एंड डाउन दिखाई देते हैं वो भी इस इस मेन रीज़न की वजह से ही है।
Then Jane Austen जो है इनके बारे में कहा जाता है कि ये एक मार्क्सिस्ट बिफोर कार्ल मार्क्स हैं, क्योंकि मार्क्सिज्म में हम देखते हैं कि किस तरह हमें जो कार्ल मार्क्स हैं इन्होंने एक थ्योरी इंट्रोड्यूस करवाई थी कि हमारी सोसाइटी में यानी कि वर्ल्ड में डिफरेंट क्लासेस मौजूद हैं, upper lower and middle class, just because of economic discrimination की वजह से कि लोगों को क्लासेस में डिवाइड किया गया है। तो इसीलिए ये जो जेन ऑस्टन है इनके नावल के अंदर हमें क्लास के बारे में दिखाया गया है कि किस तरह अपर और मिडिल क्लास जो है इन इनके क्या एक व्यूज़ होते हैं एक दूसरे के अकॉर्डिंग। तो इसी तरह इसलिए जेन ऑस्टन को कार्ल मतलब मार्क्सिस्ट बिफोर कार्ल मार्क्स कहा जाता है। ये एक इम्पॉर्टेंट फ्रेज़ है यानी कि एक इम्पॉर्टेंट लाइन है इनके बारे में जो कही जाती है और मोस्टली इसके ऊपर क्वेश्चन रेज किए जाते हैं कि जेन ऑस्टन के जो है मतलब एक लिमिटेड रेंज क्या है या फिर इनको कार्ल मार्क्स बिफोर मतलब मार्क्सिस्ट बिफोर कार्ल मार्क्स क्यों कहा जाता है।
Opening line of this novel, it is a true universally acknowledged that a single man in possession of a good fortune must be in want of a wife. अब इस नावल की ओपनिंग जो है वो यहाँ से की जाती है कि एक, एक विलेज है, रूरल विलेज नेदरफील्ड पार्क, जहाँ पर एक फैमिली है, बेनेट फैमिली, हमने भी डिस्कस किया, जिसमें Mr and Mrs Bennet, Jane Bennet, Elizabeth Bennet जो कि इस नावल की हीरोइन है। अब यहाँ पर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं एलिजाबेथ बेनेट का। एलिजाबेथ बेनेट जो इस नावल की मेन हीरोइन है। अब इस नावल के अंदर इनका करैक्टर जो है वो इस तरह दिखाया गया है कि ये, ये अपनी फैमिली को जो है इस तरह मतलब उसका ख्याल रखती है जैसे कि इस फैमिली का जो हो ये बेटा हो। तो इसके साथ साथ ये लोगों को जज करना भी बहुत अच्छे से जानती है। लेकिन ये जो इस नावल का मेन प्रोटैगनिस्ट है, हीरो है डार्सी, उसको समझने में, उसको जज करने में थोड़ी सी गलती कर जाती हैं। अब यहाँ पर एक फैमिली आकर रहती है, बिंगले फैमिली, जिसमें एक सिस्टर मैरिड और दूसरी अनमैरिड होती है। अब उस थोड़े और जब ये इनको मालूम होता है मिसेस बेनेट को कि यहाँ पर एक फैमिली आई है जो बहुत ज़्यादा रिच है, तो उस टाइम पर इनकी जो मदर है वो ये, ये इस चीज़ को सोचने लग जाती हैं कि किसी तरह जो मिस्टर बिंगले हैं, जो एक रिच मैन है, उसके साथ इन इनकी किसी भी एक बेटी की शादी हो जाए और, और उसका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो जाए। तो then कुछ ही डेज़ के बाद गांव में एक पार्टी अरेंज की जाती है जहाँ पर बिंगले फैमिली और बेनेट फैमिली जो वहाँ पर जाती हैं। और उस टाइम पर जो मिस्टर बिंगले है वो जेन को जेन के साथ थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाता है और वो उसके साथ थोड़ी पार्टी में जो डांस करता है। तो उस टाइम पर डा, डार्सी को जो इसका फ्रेंड होता है वो बिंगले के पास आया हुआ होता है, तो वो भी वो भी उस पार्टी में इनवाइटेड होता है। तो वो जो मिस्टर बिंगले हैं वो एलिजाबेथ को डार्सी को कहता है कि वो एलिजाबेथ के साथ डांस करे, लेकिन वहाँ पर डार्सी उसको कहता है कि ये कुछ ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं है और मेरा और उसकी क्लास में कितना डिफरेंस है, मैं इसके साथ जो है वो डांस नहीं करूँगा। यहाँ से जो एक माइंडसेट एलिजाबेथ के माइंड में इसके बारे में एक इमेज बन जाता है, ये ओवरऑल नावल में इसके साथ साथ चलेगा, क्योंकि यहाँ से उसका प्राइड जो है वो दिखाया गया है। और इसी तरह जो एलिजाबेथ है वो प्रेजुडिस बन जाती है। अब इसके बाद जो है उसकी जो सिस्टर को जेन बहुत ज़्यादा पसंद आती है और वो इसको डिनर के इनवाइट करती है, जिस पर उसकी मदर बहुत ज़्यादा खुश होती है, जो कि वो वाकई वो ये चाहती थी। तो उसके बाद एलिजाबेथ एंड जेन जो है वहाँ पर जाती हैं। रास्ते में बारिश की वजह से जो है वो जेन बीमार हो जाती है और उनको एक वीक थोड़ा एक वीक जो है वहाँ पर स्टे करना पड़ जाता है, जहाँ पर डार्सी भी होता है। और इस तरह जेन जेन बेनेट और जो मिस्टर डार्सी हैं वो सॉरी मिस्टर बिंगले हैं वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब आ जाते हैं, एक दूसरे को लाइक करना स्टार्ट कर देते हैं। उनकी सिस्टर को जो है जेन बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं, लेकिन यहाँ पर एक इशू ये होता है कि जब डार्सी थोड़ा थोड़ा सा अट्रैक्ट होने लगता है एलिजाबेथ की तरफ और वो देखता है कि वो इस ए, मतलब वो भी थोड़ी सी अट्रैक्टिव है, तो लेकिन ए, जो एलिजाबेथ है वो डार्सी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं। लेकिन लेकिन जब डार्सी तो इसकी तरफ थोड़ा अट्रैक्ट होता है और इस तरह जब वो वीक ख़त्म हो जाता है, वो अपने घर वापस आती हैं। मिस्टर कॉलिन जो है, जो इनका एक मतलब you can say एक कज़न के तौर पर
कॉलिन जो है वो एलिज़ाबेथ सॉरी बेनेट फैमिली के घर आता है और उसको एलिज़ाबेथ को प्रपोज़ करता है, लेकिन एलिज़ाबेथ जो है वो इनकार कर देती है क्योंकि वो जो है कॉलिन को पसंद नहीं करती है, वो डार्सी को भी पसंद नहीं करती और वो कॉलिन को भी पसंद नहीं करती।
तो लेकिन कॉलिन्स जो था वो इसे शादी करने के लिए वो ज़्यादा मतलब इसको वो ज़्यादा अर्ज कर रहा था, लेकिन एलिज़ाबेथ जो है वो नहीं मानती और वो इसको शादी के लिए इनकार कर देती है। यहाँ पर एक न्यू करेक्टर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है विकम। अब विकम एक जो है एक लोकल मिलिट्री का ऑफिसर होता है, वो उसको डार्सी के बारे में बताता है कि डार्सी जो है उसने उसके साथ क्या किया, उसकी जॉब उसने उसकी उससे उसकी जॉब छीन ली और उसके बारे में जो है उसको आ, मतलब रॉन्ग इंफॉर्मेशन देता है डार्सी के बारे में एलिज़ाबेथ को। तो एलिज़ाबेथ जो है वो डार्सी को ऑलरेडी पसंद नहीं करती, तो उसके जो व्यूज़ थे उसके बारे में वो और ज़्यादा जो है वो नेगेटिव हो जाते हैं। अब इसके साथ साथ जो कॉलिंस है वो वापस चला जाता है। कॉलिंस एक लेडी कैथरीन के पास रहता है, तो उसने इसको कहा था कि वो इसको किसी भी करियर का डीन बना देती है और उन्होंने इनसे रिक्वेस्ट की थी कि शादी ये ये किसी से मतलब इनको अब मैरिज कर लेनी चाहिए, तो इसलिए वो जल्द अज़ जल्द जो है वो शादी करना चाहते थे। अब कॉलिंस जो है वो जब एक दफ़ा दोबारा वापस आते हैं तो एलिज़ाबेथ की जो क्लोज़ फ्रेंड है उनसे शादी कर लेते हैं और उसको अपने साथ ले जाते हैं, क्योंकि लेडी कैथरीन ने इनको कहा था शादी करने के लिए। अब साथ ही जो है वो सडनली जो बिंगले फैमिली है वो यहाँ से लंदन वापस जाने चली जाती है और इसके लिए एक लेटर के ज़रिए जेन को इन्फॉर्म किया जाता है कि वो जेन जो है अब मिस्टर बिंगले से जो है वो शादी नहीं कर सकती है क्योंकि उसकी शादी जो डार्सी की सिस्टर से होगी और इस वजह से और जो है जेन अब इनको वापस जो है इनसे राब्ता करने की कोशिश ना करे। तो जेन इस टाइम पे थोड़ा सा अपसेट हो जाती है और एलिज़ाबेथ के जो व्यूज़ हैं तो टूवर्ड्स डार्सी वो और ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं कि अब पहले तो वो सिर्फ एलिज़ाबेथ सिर्फ अपनी मतलब पर्सनल उसको थोड़ा सा डिसलाइक करती थी, लेकिन अब कि वो जेन जेन की जो है उससे उसका रिश्ता उसने वो किया क्योंकि उसकी सिस्टर अपनी सिस्टर की शादी करवाया, तो उससे वो थोड़ा सा और उसके ख़िलाफ़ हो जाती है।
नेक्स्ट आगे जो एलिज़ाबेथ है वो लेडी कैथरीन के, के पास जाती हैं कुछ वेकेशन के लिए। तो वहाँ पर इनकी जो एक लेडी कैथरीन है वो एक पार्टी ऑर्गेनाइज़ कराती है क्योंकि वो जो है वो डार्सी की रिलेटिव थी और इस वजह से वो भी वहाँ पर मौजूद होता है। तो एक दफ़ा फिर इन दोनों की मुलाकात होती है। डार्सी जो है वो थोड़ा थोड़ा इसकी तरफ मतलब अट्रैक्ट होना स्टार्ट कर देता है, लेकिन उसके अंदर मतलब जो उसका एक प्राइड होता है कि वो ये सोचता है कि हमारी मेरी और इसकी क्लास के अंदर काफ़ी डिफरेंस है, तो इस वजह से वो बस थोड़ा थोड़ा सा जो है अपने जो उसके इमोशन है वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाता। लेकिन एलिज़ाबेथ जो है वो अपनी जेन और उसकी वजह से जो अभी भी इसे मतलब इसे हेट करती है और वहाँ पर वो जब उसको प्रपोज़ करता है तो वो उसको बताती है कि किस विकम के बारे में और उसकी जेन के बारे में बताती है तो कि तुमने किस तरह उसकी सिस्टर के साथ जो है बुरा किया। तो वो डार्सी थोड़ा सा इस पर डिसअपॉइंट हो जाता है और बाद में उसको उस टाइम पर उसको कुछ नहीं कहता, लेकिन उसके लिए एक लेटर जो होता है जिसके अंदर तमाम इन्फॉर्मेशन देता है कि विकम जो है वो एक अच्छा पर्सन नहीं है, उसकी जॉब मैंने इसलिए की क्यों क्योंकि वो एक उसकी मतलब जो एक टीन एज उसकी बहन है उससे उसको उसने भगा मतलब भगाने की कोशिश की थी और उसके साथ साथ वो और जेन का जो है वो रिश्ता जो है उसने नहीं तुड़वाया क्योंकि ये ये बात जो है वो उसने ख़ुद नहीं की थी। तो इस बार और ये बात उसको उसके मतलब लेटर के बाद के थ्रू पता लगती है और फिर लेडी कैथरीन उसको कहती है कि तुम डार्सी के बारे में जो गलत राय रखती हो उसके तो थोड़े से हैं पॉजिटिव व्यूज़ उसके बारे में रखना स्टार्ट करो। तो वो वापस अपने घर आ जाती है और विकम के बारे में उसको बताती है एलिजाबेथ जेन को कि किस तरह विकम ने जो है इनको इनके साथ मतलब इनके साथ गेम खेली और उस टाइम पर फिर ये इनके एक अंकल आंटी मिस्टर कार्डन ये उनके साथ जो है इनके घर पर चली जाती हैं। वहाँ पर जब वो पहुँचते हैं तो इसे उनको मालूम होता है कि पीछे से इसको न्यूज़ मिलती है कि।
तो उस टाइम पर इसको एक न्यूज़ मिलती है कि जो इसकी सबसे छोटी वाली सिस्टर है लीडिया, वो उस विकम के साथ जो है वो भाग गई है। तो उससे पहले जब ये एक पिम्बरले की एक मतलब एक प्लेस पर वहाँ पर होते हैं अपनी अंकल आंटी के पास, तो उस उस टाइम पर डार्सी भी उसी प्लेस पर मौजूद होता है। तो उसको जब इसके बारे में मालूम होता है तो वो इनके इनके होस्ट होस्टिंग के लिए लग जाता है, क्योंकि उस टाइम पर एलिजाबेथ के जो व्यूज़ थे उसके बारे में थोड़े से चेंज हो गए थे, क्योंकि उसको उसके बारे में सब कुछ पता लग गया था कि ये सब कुछ जो है वो डार्सी ने नहीं करवाया। तो लेकिन इस न्यूज़ के बाद जो है वो एलिजाबेथ अपने घर आती है, अपने घर वालों को कंसोल करती है और उसके साथ साथ उनको तसल्ली देती है कि लीडिया के बारे में जो कुछ उसने मतलब फैमिली के साथ गलत किया। तो लेकिन जब लीडिया मिल जाती है तो और लेकिन साथ ही साथ उनको ये न्यूज़ मिलती है कि विक्रम जो है वो उसके साथ रहने से इनकार कर रहा है क्योंकि क्योंकि वो कुछ अमाउंट मांग रहा है अपने लिए और लेकिन बाद में जो उसको वो पेमेंट मिल जाती है तो एलिजाबेथ समझती है कि जो पेमेंट जो है उसको अंकल आंटी ने की है, लेकिन लेकिन ये पेमेंट जो होती है वो डार्सी करता है और उसके साथ साथ उसको शादी के लिए भी कहता है लीडिया के साथ, तो वो उनकी शादी हो जाती है और एलिजाबेथ जो है वो डार्सी के मतलब डार्सी के को लाइक करना स्टार्ट कर देती है और फिर एंड में इनकी जो है वो शादी करवा दी जाती है और जेन जो है उसकी भी मिस्टर बिंगले के साथ शादी हो जाती है और यहीं पर जो नावल है ख़त्म हो जाता है।